तो नमस्कार साथियो तो करंट अफेर्स की गागर में सागर जो हम इस बार नए इस रेसे 10 पार्ट में कर रहे हैं बच्चो जो अखसर हमें एक ही बार लेते थे साथ में छे घंटे इसका उतना फायदा बच्चों को जितना मिलना चीह था मिलनी पा रहा था प्लस कुछ इसका रिस्पॉंस आने वाला है चिंता मत करो है ना शुरुआत करते हैं शुरुआत की कौन सा राज्य भारत में जाती आधारित सर्वेक्षन कर रहा है तो यह बिहार जो है भारत में जाती आधारित सर्वेक्षन यहनी कास्ट बेस्ट के किस कास्ट के कितने लोग है क्या of the year award हुआ करता था ऐस्ट्रेलिया का तो वहां के एक प्लेयर थे बड़े ही फेमस शेन वार्ण उनका बहुत कमुम्र में निधन हो गया एक देड़ साल के अंदर अंदर ठीक है अभी तो शेन वार्ण जो हैं उनके नाम पे जो टेस्ट प्लेयर वो देते थे पहले बिना किस है इससी के नाम के वो शेन वार्ण के नाम पे कर दिया उन्होंने किस के नाम incentiv कर दिया बचो शेन वार्ण के तो इसको मिला है बच्चो Steve Smith को यह भी कहां के वही के है और वहां जो महिला ख्लाडी होती है उसे मिलता है बैलिंडा क्लार्क पुरानी एक कौन रही है बैलिंडा क्लार्क इनके नाम पर क्यों मेडल देते हैं भला क्योंकि यह पुरानी क्रिकेटर रही है महिला ठीक है तो इनके नाम पर तो महिला को दिया जाता है बेथ मूनी को एलन बॉर्डर वहां के बहुत बहतरीन एक पुरु उसको दिया जाता है उसे स्टीव स्मित को दिया गया है इनको स्टीव स्मित को बचो किस राज्य की कैबिनेट ने फ्लोरी कल्चर मिशन तो सीधे सीधे आएगा और आंसर आज आएगा असम फ्लोरी कल्चर मिशन यानि जो फ्लोरी कल्चर है नहीं फूलों से संबंदित जो चीजे हैं उनको उन फसलों को फूलों से संबंदिच चीजों को बढ़ावा देने के लिए फ्लोरी कल्चर मिशन शुरू किया है किसने ये असम ने शुरू किया है किस कॉलेज को भारत में सीर्स Mb.A. कॉलेज अब MBA का मतलब क्या है कि वो Management College है तो Top Management College भी लिखा आ सकता है कि कौन सा प्रबंधन संस्थान कौन सा Top प्रबंधन संस्थान है तो आपको पता होगा मैं बार-बार बताता हूँ कि IIM एहमदाबाद जो है उसको Best Management College माना जाता है कई साल से आपने देखा होगा बचो कई साल से उसने जारी किया था कि Best Management College कौन सा है तो यह है बचो IIM एहमदाबाद हाल ही मैं वंचित लड़कियों को सशक्त बनाने के लिए यानि ऐसी लड़कियां जो क्या हैं वंचित हैं अंडर प्रिविलेजड हैं जिनको सारी सुक्षविधाय नहीं मिल पाती तो जो अंडर प्रि प्रदेश के द्वारा ही शुरू किया गया है तीन चर्णों में इसको लॉंच किया जाएगा उत्तर प्रदेश की वन डिस्टिक वन प्रोड़क्ट एक बच्चो स्कीम है एक वन डिस्टिक वन स्पोर्ट भी उत्तर प्रदेश की है कहां की वन डिस्टिक वन प्रोड़क् कि बई होकी का जो वर्ड कुप था वो जर्मनी ने जीता किसने जर्मनी ने अपने दूसरा कूब सुना है बेल्जीम को हराया था यह निकि बेल्जीम को मिला होगा क्या सिलवर मेडल धर्ड नमबर पर आएगा बच्चो क्या hält नंबर फे क्या नीधरलेंड आने वाला है बि चार बार ये पाकिस्तान ने जीता है, होकी का वर्ल्ड कप, चार बार पाकिस्तान ने जीता है, और सबसे जादा बार है, ठीक है, सबसे जादा बार है, ध्यान रखना है, होकी का वर्ल्ड कप जो है, अगर उसकी बात करें तो भारत ने बस एक ही बार, 1975 में जीता है, अभी जो लेतस्ट हुआ है वो कहांपर हुआó था तुजार जर तैसका भारत में हुआ था धियान रखना है उसे जीता किसने ship जार्मनी ने किसको रखांए बेल्जियम को राया और तीसरे नंबर पे कौन है बच्चो नीदर लेंड है ठीक है नीदर लेंड क्या ये वही नीदर लेंड है जिसने बच्चो अभी गोल्डन वीजा समाप्त कर दिया है अभी अभी किया है ध्यार रखना है ये वही नीदर लेंड है ध्यार रखना है जो बच्चो किस बै जह के मैक्स वर्स्टा पैन है यहां के मैक्स वर्स्टा पैन जो खिलाडी है ठीक है मैक्स वर्स्टा पैन फर्मूला वन के खिलाडी यह उसी नीदरलेंड के हैं प्लस पेंशन इंडेक्स में इसका पहला नंबर है जब पेंशन मिलती है तो आदमी निडर रहता है तो पेंशन इ विकेट लेने वाले गैंदबाज, T20 इंटरनेशनल में तीम इंडिया के लिए सबसे जादा विकेट लेने का कारणामा किया है यजवेंदर चहल ने, किसने? यजवेंदर चहल, बच्चो गंतंत्र दिवस परेड थी, इस बार कौन से नंबर की थी? चोहितरवे नंबर की थी मानस खंड नाम दिया गया है, ध्यान रखना है बच्चो, मानस खंड इसको नाम दिया गया है, उत्राखंड की जहांकी थी, इसको पिर्थम स्थान दिया गया है, दूसरे नंबर पे महरास्त आया था, आंधर प्रदेश के CM हैं जगन महुन रेडडी, उन्होंने नई राजधानी बनेगी, आंधर प्रदेश आपको पता होगा, जब तेलांगाना अलग हुआ, तो जो इनकी राजधानी थी हैदराबाद, वो तेलांगाना के हिस्से में चली गई, तो फिर इन्होंने अभी अपनी राजधानी अमरावती को बनाया हुआ है, लेकिन उन्होंन हैं, उसमें वर्ड बैंके में किसे शामिल किया गया है, परमेश्वरन अयर को, भारत के परमेश्वरन अयर, और क्या ये नीती आयोग के पूर्व सीओ है, जल्दी कमेंट करके बताओ, क्या ये नीती आयोग के पूर्व सीओ है, परमेश्वरन अयर, हाँ जी ये नीती आय के पूर्व सीयों हैं बच्चो ध्यान रखना है ठीक है वीर गारजियन युदभ्यास में भारतिय दल का नित्रत्व किस ने किया वीर गारजियन जो था उसमें भारतिय दल की लीडर्शिप की अवनी चतुरवेदी ने किसने अवनी चतुरवेदी ने बच्चो याद रखना है ठीक है पहले बार हुआ कि किसी विदेसी बलके साथ हमने युद्दध्यास किया और उसका per day उसको lead किसी महिला ने किया हो यानि हम अपने अपनी करते हैं जब दूसरी बात है हमने किसी और देश के किर्केट के तीनों फॉर्मेट में शतक जड़ने वाले सबसे युवा किर्केटर कौन है शुभमन गिल है तीनों फॉर्मेट में शतक जड़ने वाले टीटवन्टी में शतक बना दिया वंडे में बना दिया टेस्ट में बना दिया इनसे पहले किसी भी व्यक्ति ने इतनी कम अम्र में in टीनों फॉर्मेट में 100 रण नहीं बनाए थे डिस सबसे कम उम्र में 200 बी किसी खेल को पहली बार खिलना, टो डेबू किया है थीक तेनों – में ODI में भी , T20 में भी और टैस्ट में ब्रवर पहले खिलारी हैं ऐसे जिननों ने 30 स्लस के उम्र में تीनों में खेला है बच्चों , UTS डेबू किया है. थीक है ? आद्र भूमी दिवस्त दो फरवरी को मनाया जाता है कब दो फरवरी को इस बार की थीम क्या थी यह आद्र भूमी बहाली का समय है It is time for wetland restoration बच्चो याद रखना है महिलाओं की जो सीनियर रास्तिय होकी चेंपियंशिप हुई वो किसने जीती थी मद्ध्य प्रदेश ने मैंने अभी rapid fire में कराया है आज जो महिलाओं की सीनियर रास्तिय होकी चेंपियंशिप जो ही न वो मद्ध्य प्रदेश ने जीती थी वच्चो किसने मद्ध्य प्रदेश ने एक चर्च गेट railway station है उसका नाम क्या कर दिया गया है तो चिंतामन राव देशमुख यानी सीडी देशमुख जो RBI के पहले भारतिय गवर्नर थे RBI के पहले गवर्नर थे Osborne Smith कौन थे Osborne Smith लेकिन RBI के पहले भारतिय गवर्नर कौन थे चिंतामन राव देशमुख बच्चो याद रखना है और National Beach Soccer Championship किसने जीती केरल ने जीती किसने केरल ने जीती है बच्चो ठीक है बच्चो 5.94 लाख करोड ये सबसे जादा आवंटित किये गए हैं ठीक है highest यानि कि सबसे जादा धन जो है रक्षा मंत्राले को दूसरे नंबर पे सडक परिवहन और राजमार्ग मंत्राले जो नितिन गड़करी जी के पास है उसमें 2.70 लाख करोड रुपे बच्चो और तीसरे नंबर पे रेलवे मंत्राले को 2.41 भारत के कौन से म्यूजिक कंपोजर है जिनने ग्रैमी अवार्ड मिला जो ग्रैमी अवार्ड है वो संगीत के लिए दिया जाता है और ये तीसरी बार मिला है हमारे भारत में से किसी को और उनका नाम है रिकी केज क्या नाम है रिकी केज बच्चो और तीन ग्रैमी पाने वाले एक मात्र भारती हैं है ये तीन ग्रैमी पाने वाले PM Modi ने India Energy Week 2023 का शुभारंब कहां किया सीधे सीधे पुछेगा India Energy Week 2023 का आयोजन क्या बच्चो बेंगलूरू में किया गया क्या बेंगलूरू में बिल्कुल बेंगलूरू में ही किया गया रेलवे किस योजना के तहत भारत गौरव डिलिक्स वातानुलिकुत वातानुकुलित परियतक रेलगाडी शुरू कर रहा है यानि भारत गौरव तो नाम है डिलक्स वातानुकुलित मतलब एर कंडिशन वाली है परियतक माने टूरिस्ट के लिए है तो ये रेलगाडी शुरू की जारी है दियान रखना है एक भारत स्रेस्ट भारत के तहत और अब तो यह चल भी रही है यह तो जनवरी फरवरी की नहीं हुज़ा है न क्योंकि हम जनवरी नहीं पिछले साल से कवर कर रहे हैं बच्छो गुजरात की पहली महिला कार्यवाहक मुख्य नाय दीज बहुत मारकोनी पुरुस्कार दिया जाता है मारकोनी और इसे दूर- दूर्संचार का नोबल कहा जाता है यानि टेली कम्यूर्प कम्य 온ो धृूक्र चोले कि आरही ए और किम्यूर्प करसके नाकि उनके अब जो फाड कि निए तौहार रचाता है बाशन हो पूरा भ्रमांडी दिखाई दे गया था तो तो किसी से भी कर सकते हैं बच्चो ध्यान रखना है तो ध्यान रखना है मारकोनी पुरुसकार जिसे दूरसंचार का नोबेल भी कहते हैं इसमें एक लाख अमेरीकी डॉलर बहुत बच्चो बहुत राशी होती है 80 रुपे के करी बच्चो एक है डॉक्टर पैगी मोहन नहें पुरुसकार दिया गया है मात्र भूमी बुक आफ द यार का किसका मात्र भूमी बूक आफ ड़ ययर का के विश्वनाथ का हा ली में निधन हो गया वो किस छेतर से संबन्दित थे फिल्म जगत से संबन्दित थे के विश्वनात और इतने महतपूर्ण व्यक्ती कि 2017 में दादा सहाब फाल के पुरुसकार से सम्मानित किया गया था 17 में दादा सहाब फाल के पुरुसकार से बचो ये हैं देखे भी होंगे आपने साउत की मूवी में देखे होंगे याद रखना है PCPCR बच्चो इसने बच्चों के लिए कौन सा WhatsApp चैट बोट लॉंच किया है तो बाल गोपाल या बाल मित्र बाल मित्र बच्चो ठीक है जैसे एक होता है कौन सा एक होता है नेशनल कमीशन फोर प्रोटेक्शन ऑफ चालड्राइट्स होताय का एक इस थर दिल्ली वाले की चीफ है तो इसी तरह नेशनल कमिशन फोर प्रोटेक्शन ओफ चाइल्ड राइट है ना उसी की तरह दिल्ली का वी एक कमिशन है और उसने बचों बच्चों के अधिकार के लिए एक बाल मित्र नाम का चैट बॉट जानते हो चैट बॉट का मतलब है जैसे आप वेबसाइट वगरा खोलोगे इस तरह की कोई चीज लिखिया जाएगी एक बॉक्स बन जाएगा वो कहेगा हाउ में आई हेल्प यू जैसे आजकल होता है बच्चों हाउ में आई हेल्प यू इस टाइप से वो पूछेगा और आप बताऊगे कि यह समझ्चा है तो महरास्टर का राजजगीत बच्चों जै जै महरास्टर माजहा एकनाथ शिंदे राजजगीत दोनों आपको याद रखने हैं मद्यपरदेश सरकार ने भोपाल का जो इसलाम नगर नाम का जगह है उसे क्या कर दिया है तो इसलाम नगर को बोलेंगे जगदीशपुर क्या बोलेंगे जगदीशपुर बच्चों बोलेंगे क्योंकि स्थानिय लोग उसका नाम बदलने की बहुत लंबे समय से डिमांड कर रहे थे तो इसलाम नगर का नाम है जगदीशपुर आपको यह याद रखना है सामाजिक नयाय और अधिकारिता मंत्राल्य के साथ कौनसा के इंद्रिय मंत्राल्य है जो नमस्ते स्कीम को लागू कर रहा है बच्चों तो क्या यह बच्चों शहरी वाला है पहले आप समझो नमस्ते स्कीम क्या है नमस्ते का मतलब है हम नमस्ते कर रहे हैं किसको जो आज तक हम लोगों से सीवर वगएरा की सफाई करवाते आ रहे थे अब जब नमस्ते एक तो जब किसी को बराबरी पे लाना हो तो यह मन्तराले साथ रहता है उसमें सामाजिक न्याय और अधिकारिता मन्तराले और क्योंकि सीवर वगेरा का कॉनसेप्ट भी जादा है ही कहां पर यह शेहरों में ही है इसलिए ध्यान रखना है दोनों मिलके नमस्ते स्कीम को शुरू कर रहे हैं और नमस्ते की फुल फॉर्म पूछ सकते हैं नेशनल एक्षन फोर मेकेनाइजड सैनिटेशन इको सिस्टम बच्चों ये आपको रखना है याद है ठीक है तुर्की और सीरिया में भूकम पाया भारत ने कौन सा उसमें अभियान चलाया था तो ऑपरेशन दोस्त भारत ने चलाया था किसने ऑपरेशन दोस्त लगातार छटे वर्स ATD Best Award जीता है ATD का मतलब समझ लोगे ले Association for Talent Development यानि इस कंपनी में लोग काम तो करते ही है साथ में उनके Talent Development के लिए ये कंपनी काम करती है यानि उनको वहां काम करते करते हैं उनका Talent भी डवलप किया जाता है तो जहां रखना है ये NTPC है कौनसी PM Modi ने जो हाल है यानि हिंदुस्तान Aeronautics Limited इसकी एक Greenfield Helicopter Factory का उदगाटन किया है क्या करनाटक में तो नहीं कर दिया करनाटक में ही किया है कहां पर तुम कुरू करनाटक के तुम कुरू में हिंदुस्तान Aeronautics Limited की एक हेलिकॉप्टर एकाई जो है बच्चो जो हेलिकॉप बनाईगी वो PM Modi ने क्या कि है वो PM Modi ने उसका उदगाटन किया था ठीक है चलो पांच फरवरी से काला घोडा कला महस्व, simple सवाल आएगा, काला घोडा ये वार्सिक है और ये मुंबई में होता है, काला घोडा क्या है, वार्सिक है और मुंबई में होता है, ध्यान रखना है बचो, और एक कला महस्व है, राखी कपूर को किस पुस्तक के लिए golden book award से सम्मानित किया गया, तो राखी कपूर हैं ध्यान रखना है, और इनकी पुस्तक कौन सी है, नाव यू ब्रीद, राखी कपूर, नाव यू ब्रीद नाम की पुस्तक है, golden book award से उन्हें सम्मानित किया गया है, विक्ट्री सिटी नाम का उपन्यास किस ने लिखा है, तो विक्ट्री सिटी हाल ही में लिखा गया है, सल्मान रश्दी के दौरा, किस के दौरा, सल्मान रश्दी, उत्तर प्रदेश ने अपनी Global Investors Summit का आयोजन कहां पर किया है, लखनव में किया है, बचों कहां पर, लखनव में ही पैरा बैडमिंटन अकैडमी भी बन रही है, देश की पहली, पर लखनव में ही ब्रहमोस का का खाना भी बनाया जा रहा है, या ब्रहमोस का कार खाना भी लखनव में ही बनाया जा रहा है, प्रेस काउंसिल आफ इंडिया एक पत्रकारिता के लिए अवार देती है, पत्रकारिता के लिए बहुत बहतरीन पत्रकारिता के लिए अवार देती है, वो किसको मिला है, डॉक् रखना है जिसका पुरुसकार का नाम क्या है राजा राम महन राय रास्टि पुरुसकार इसके लिए दिया जाता है पत्रकारिता के लिए दिया जाता है ए बी के पिरसाद को ठीक है बच्चों मैं एक बार बता दूँ आपको कि इसाम की क्लास है क्योंकि गागर में सागर है हम जो fact समझाने वाला होगा उस पे तो time लेंगे और जो समझाने वाला question नहीं है जिसमें हमें बस fact ही देखना है तो हम उस पो जल्दी जल्दी ही करेंगे ज़्यदा time लेंगे क्योंकि अब आपका हर चीज के revision का time है तो मैं आपका बहुत ज़्यादा time ले लूँ तो मुझे वो ठीक लगता नहीं है बच्चो ठीक है वो कहीं न कहीं नुकसान दायक है तो ठीक है आप उसमें हो बिल्कुल सहमत हो तो एक बार thumbs up कर दो ठीक है thumbs up कर दो कि जो केवल factual question है हम उस पे ज़्यादा time नहीं लेंगे हम करेंगे और आगे बढ़ेंगे ठीक है चलो बच्चो डॉक्टर A.B. के परसाद मैं लास्ट मैं बताऊंगा कहां PDF मिलेगी ज़ना धाल ही मैं किस राज्य के मुख्य मंत्री ने पुधुमई पैन योजना तो पुधुमई पैन जो है तमिल नाडू की है और ये किस के लिए है बच्चो सिक्षा पूरी करने के बाद जब उच्चे सिक्षा के लिए छात्राएं जाती है तो ध्यान रखना है बच्चो उन्हें हजार रुपे पुधुमई पैन कहां की है तमिल नाडू की है बच्चो ठीक है विग्यान में महिलाओं वे बालिकाओं के लिए अंतरास्टी ये वर्स यानि विग्यान में जो इनका क्या रहता है सहयोग रहता है योगदान रहता है उसके लिए वर्स मनाय जाता है 11 फरवरी को क्या? 11 फरवरी को बचो विश्व यूनानी दिवस्वी कब मनाय जाता है 11 फरवरी को ही मनाय जाता है और ये क्यो मनाय जाता है 11 फरवरी को तो एक हकीम अजमल खान थे यूनानी शोध करता उनका जनम दिन है इस दिन क्या है जनम दिन तो ये भी 11 फरवरी को ही विश्व यूनानी दिवस्वी बनाया जाता है हैदराबाद में आपको पता है फॉर्मूला ए हुई थी फॉर्मूला ए मतलब कार रेस इलेक्ट्रिक कारों की हैदराबाद में जो फॉर्मूला ए किस ने जीती है बच्छो जीन एरिक वरगेन ने और इसका 2024 में सैकेंड एडिसन भी होगा याद रखना है, MotoGP कहाँ पे हुई थी? MotoGP अभी Greater Norda में हुई थी, ठीक है Greater Norda में भारत MotoGP जीसे नाम दिया गया था Greater Norda में याद रखना है वार्मा विश्व हिंदी सम्मेलन आपको पता है, फिजी में हुआ था कहाँ पर? फिजी में हुआ था विष्व हिंदी सम्मेलन और हिंदी दिवस जो विष्व वाला है वो दस जनवरी को मनाया जाता है बच्छों ठीक है इसका जो विषय था हिंदी पारंपरिक ज्यान से आर्टिफिशल इंटेलिजेंस यह इसका विषय था थेलो इंडिया विंटर गेम्स का 3 संस्करंप बच्चो तिहार रखना है कश्मीर में हुआ, कहां पर कश्मीर में हुआ याद रखना है बच्चो एक सलाह दे दूँ और कोई दिक्कत नहों एक सलाह दे दूँ अभी मैं जो भी सवाल पूछता हूँ ना बचो, आप उसके क्या कुशिश करते हो, मैंने सवाल पूछा और आपने तुरंत कमेंट बॉक्स में कमेंट लिखने लग जाते हो, यानि कि आपका आधा ध्यान कहां हो जाता है, आपका जो 100% अटेंशन है, वो 20% सवाल को पढ़ या आपने और सुनने में ध्यान रहेगा नी, क्योंकि फिर आपका कमेंट का रिपलाई करने में, क्या है बचो, चला जाता है, ये बहुत अच्छी चीज होती है, जब आप कमेंट का रिपलाई करते हो, जब आपके एक्जाम में 3 मंथ बचे हो, कितने बचे हो, 3 मंथ, ले इसी की तरफ ध्यान देके पड़ो, आपको खुद से पता है, अपने दिल में पता है, हो सकता है, आप ये कोशिश कर रहे हो दिखाने की, देखो मैं सब के सवाल सही देता हूँ, लेकिन यहां कहीं न कहीं आपका नुकसान हो रहा है, और यहां प्रस्टेज बनाने का कोई फ सब सरह करते हों, जो मेरी बात को समझते हों, उनसे मैं कहूंगा की अगर आपपे online class में comment से नहीं रुका जाता, उफ-line लो, अगले दिन लो, दो दिन बाद लो, लेकिन अगर आप comment से रुक सकते हो, तो ही online class लो, बाकी आपकी मर्जी है, ठीक है? कोई बात नहीं है não, यह थोड़ी है अब सारी बात मेरी मान लेंगे तो कितना competition बढ़ जाएगा मेरी बात मेरी बात सारे लोग मत मानना मेरी बात वस वही मानना जिनको नौकरी की सच में जरूरत हो क्योंकि ऐसे बच्चे की नौकरी तो लगनी चाहिए जिसकी जरूरत है तो प्लीज हाद जोड के मै request करता हूँ के वल वही बच्चे मेरी बात मानना जिने नौकरी की जरूरत हो जिने जरूरत ना हो उन्हें तो अगले साल मिल जाएगी उससे अगले साल मिल जाएगी जरूरत वालों को इसी साल चाहिए इसलिए प्लीज है चलो अगले सवाल पर आजाओ महरास्ट भूशन यह महरास्ट का सर्वोच्य सम्मान है क्या है सर्वोच्य सम्मान है महरास्ट का महरास्ट भूशन बच्चो यह किसको मिला है अप्पा साहब धर्माधिकारी को महरास्ट भूशन किसको मिला है अप्पा साहब धर्माधिकारी को क्या विश्व रेडियो दिवस नौफरवरी को या तेरे को तेरे फरवरी को विश्व रेडियो दिवस तेरे फरवरी को और इसमें क्या है थीम रेडियो एंड पीस रेडियो एंड पीस इसकी थीम है बच्चो कौन से राज्य की पुलिस को प्रेसीडेंट स्कलर यानि जो एक सम्मान दिया जाता है राष्टपती जी की किसी पुलिस की सेवा से खुश होके तो एक किसको दिया गया था ये हरियाना राज्य की पुलिस को दिया गया था बच्छो जो लेटेस्ट पुलिस्क थी हरियाना की अलहिलाल को हराकर पांचमा क्लब विश्युकप किस ने जीता रियल मेड्रिड ये कौन है ये विजेता है और उपविजेता है अलहिलाल यह क्या है अलहिलाल है बच्छो उपविजेता ध्यान रखना है ठीक है तो यह याद रखना है रियल मेडरेड ने जीता है और यह मुरक्को में हुआ था रबात मुरक्को में कहां पर रबात मुरक्को में यह हुआ था बच्छो कौन से इसकी पूर्व चांसलर है एंजिला मरकेल जिनने युनेसको का शांती पुरुसकार मिला तो जर्मनी की है युनेसको का शांती पुरुसकार किसे मिला एंजिला मरकेल को मिला क्या मिला युनेसको का शांती पुरुसकार मिला वचो ध्यान रखना है जर्मनी की पूर चांसलर है कौन महारास्ट ने ही पहला इस्थान हासिल किया है महारास्ट ने ही दूसरा इस्थान हरियाना का था याद रखना है और ये मध्य प्रदेश में हुए थे कहां पे मध्य प्रदेश में जब रिवीजन करो तो कम से कम जहां जहां मैं पैंसिल छला रहा है हूँ ना वो जरूर देख ले न Prof. चलो बंगलादेश के 22 वे रस्थ पती कौन चुने गए है तो मुहंम्मद शहाबुद्deen चुपू क्या ना मैं इनका मुहंम्मद शहाबुद्deen चुपू क्योंकि बंगलादेश में प्रधानमंती का साशन ज्यादा चलता है तो राष्टपती को बस चुप रहना है चुप रहना है बस तो सहाब उद्दीन चुप हो गए यह आपको याद रखना है ठीक है पाकिस्तान के राष्टपती कौन है आरिफ अलवी है बच्चो सिलंका के कौन है रानिल विक्रम हैं बच्चो इन से पहले विद्यादेवी भंडा दी थी सरकार ने अनुथ्राइज माइनिंग पर अंकुस लगाने के लिए कौन सा एप लॉंच किया है तो खनन प्रहरी नाम का खनन प्रहरी नाम का तो एप है और एक वेब एप्लिकेशन भी होती है जैसे आपकी रोजग एंड मैनेजमेंट सिस्टम ध्यान रखना है बच्चो तो ये क्या है ये क्या है ये एक एप है और अनधिकरत कोईला खनन गतिविधियों की सूचना देना इसका उद्देश है हाल ने यानि हिंदुस्तान एरोनोटिक्स लिमिटेड ने किस देश को अपना एक हलका हेलिको क्या बचो मुमबई में चलिए है द्यान रखना है एक की है डबल देकर है उपर से इलेक्ट्रिक है अन्तरास्ति है मातर भासा पुरुषकार उसके प्रचार प्रसार के लिए बचो ये किस को मिला है क्या डॉक्तर महेंदर मिश्रा को मिला है इंतरनेशनल मदर दुसरा हिस्सा चल गया नमामी गंगे मिशन टू के लिए कितने रुपे बजट में यानि की दिये गए हैं यानि इनके लिए प्रोविजन किया गया है इतने रुपे का क्या 22,500 करोड हैं क्या 22,500 करोड बिलकुल हैं जी वर्ल्ड गवर्मेंट समिट 2023 तो देखो समिट बच्चो सीधे सीधे सवाल पूछा जाएगा कौन से पूर वाई एस ऑफिसर हैं जिन्हें नीति आयोग का सीओ ध्यान रखना है नीती आयोग के नए सीओ बने है कौन बीवी आर सुब्रमन्यम और उपाध्यक्ष कौन है नीति आयोग के तो उपाध्यक्ष हैं सुम बेरी जो है वो नीतियायोग के पाध्यक्ष है ये भी आपको रखना है याद मेरे शेरो ठीक है दादा सहाब फाल के बहुत महत्पूर है तीन चार पुरुसकार होते हैं जो आपको याद करने हैं भगवान की दया से वो अलगलग क्लास में आएंगे सारे पहला तो दादा सह हब फाल के इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल अवार में फिल्म आफ दा इयर किसको चुना गया इसमें दो आवार आते हैं एक तो बैस्ट फिल्म का वार आता है एक फिल्म आफ दा इयर बैस्ट फिल्म का वार तो दादा को बैस्ट फिल्म लगी थी कश्मीर फाइल्स दा अन्वीर वे जाइन अन्वीर के अचिक है ध्यान रखता ओल्त धर नमेर के रंवीर कपूर और लगे हैं क्यों लगे क्यों लगे दादा को बैस्ट अक्टर य है पुराने ब्रह्माजी से और ये तो ब्रह्माजी के वाले हैं यानि भगवान ते जुड़े होएं और बुढ़ापे में तो भगवान भड़िया लगे पर दादा एक गडवड कर गए दादा ने भजी बैस्ट एक्टरस बता दी आलिया भट दादा बोले कोई ना ना चेगा ने भगवान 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 दादा बतादा की बात तो कोई टालेगा नहीं बैस्ट एक्टर याद रखना है रनवीर कपूर है यह मालो भगवियू जो है रनवीर वड़ अच्छव बालक है भ्रहमास्टर फिलम बनाई है तो यहां की घरवाली है बैस्ट एक्टरस का और दे जो भी ऐए ना ये लाली ये दे दो आवार जो व्याकर घरवाला के इतनो बडिया है सज्जन बालक है हमते राम राम करके चले हमारा हुक्का भर दे खिलम जो है बीडी सिग्रेट हमाने ला दे तो इससे बढ़िया तो कौन ही होगा इससे बढ़िया कोई नहीं होगा तो बेस्ट एक्टर दादा साहब फाल के इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल अवार्ड में रनवीर कपूर और एक्टरस हो गई उनकी घर वाली कौन हो गई आलिया भट हो गई भई ठीक है चलो बेस्ट डारेक्टर दादा को कौन बालक बढ़िया लगें जो चुप रहे में कौन बालक बढ़िया लगें मतलब बालकी बालक बालकी कौन बालक या बालिका कौन अच्छी लगें दादा जो चुप रहे में बढ़े इनके आगे कह देना दादा कभी-कभी तो बढ़े किया गए चुप रहक रहे हैं जादा ना बोलिक रहे हैं ध्यान रखना और फिल्म उद्योग में सर्शेस्त जोगदान आई दादा के टाइम की रेखा है तो बैए है योगदान किसका बढ़ी हा लगेगा उन्से रेखा काई लगा विधी ठीक है अच्छी फिल्म में बैस्ट जोगदान इन्हें दे तो दादा इसे ही दे दो और बच्चो आर बाल की कौन बालक बढ़ी है लगें दादा को तो चुप यानी बेस्ट डारेक्टर होगे आर बाल की चुप मुवी के लिए और फिल्म उद्योग में जो आउटस्टेंडिंग कंट्रिब्यूशन रेखा को अवार्ड दिया गया किसको रेखा को अवार्ड दिया गया आयने सुमेधा जो है आईडेक्स नाम की और नेवडेक्स नाम की दो प्रदर्सनी होती है और क्या वो यूएई में होती है यूएई में सीधे सीधे पुछेगा आईडेक्स कहां होता है और नेवडेक्स कहां होता है तो दोनों यूएई में होते ह वाले ने AmPassport Police App, जो आप पासपोर्ट की लिए police की verification करवाते हो तो उसे आसानी से करने के लिए AmPassport Police App बनाई है और इक से संबंदित हो जाएगा यह भाई विदेश मंतराले से क्योंकि पासपोर्ट तक भी चाहिए क्की जब आपको बहार जाना है कहीं पर ठीक है चलो बंगाल के हराकर दूसरा रंडजी ट्रॉफी खिताब इस बार रंडजी ट्रॉफी का चेंपियन कौन है सौरास्ट्र है किसको हराया है बंगाल को तो रास्ट्र ने बंगाल को हराया है तो रंडजी ट्रॉफी का वर्तमान में चेंपियन कौन है सौरास् अगर पूछ ले देखो यह रटना नहीं है लेकिन कभी कभी ऐसा होता है कि लास्ट टाइम पर एक दो सवाल जादा पढ़ लेने चीए कहीं न कहीं दिमाग में रह जाता है तो अगर पूछ ले इस बार सबसे ज्यादा रन किसने बनाए थे रनजी में तो मयंक अगरवाल ने बनाए थे बच्चो और सबसे ज्यादा विकिट लिये थे जलज सकसेना ने इसने जलज सकसेना ने दादा सहब फाल के इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल अवाड में बैस्ट फिल्म यह तो मैंने अभी बताया था आपको फिल्म आफ दा इयर टिपल र थी फिल्म आफ दा इयर टिपल र थी मेरे शेरो लेकिन यह कौन सी थी बैस्ट मूवी ता कश्मीर फाइलस बैस्ट मूवी दा कश्मीर फ और भई सबसे बढ़िया contribution लगे दादा को रेखा का तो रेखा को best contribution का आवाड दे दिया ठीक है ध्यान रखना है आपको चलो दादा साफ हाल के international film festival आवाड में most versatile versatile actor of the year versatile का मतलब है जिसमें विविधता बहुत हो यानि आज इस तरह के रॉल कल उस तरह के परसों इस तरह के तो most versatile इक्टर का वाड मिला है किसको? अनुपम खेर को मेरे शेरों अनुपम खेर को उत्तर प्रदेश के किस जिले में? दस दिवसी है ताज महसव simple है वचो ताज महसब कितने दिन का हुआ ये भी पूछ सकता है दस दिवस का हुआ और क्योंकि ताज महसब तो कहां होगा आगरा में होगा सीधी सी बात है भाई साथ कहां पे होगा आगरा में होगा और कहां पे होगा इसकी थीम थी विश्व बंधुत्व यानि यूनिवर्सल फ्रेटर निटी यानि पूरा विश्व एक भाई है दिल्ली का मेर चुनाब हुआ आम आदमी पार्टी की किस पृत्यासी ने जीत हासिल की तो शैली ओबरॉय जो ह थीम क्या थी तो आजादी का अमरत महस्व इसकी थीम थी तीसरा सवाल पूछेगा सम्मानितिया अतिति देश कौन सा था तो फ्रांस इसमें सम्मानितिया अतिति देश था कब प्रधान मंत्री जो किसान सम्मान निधी योजना को चार साल पूरे हुए क्या 24 को हुए है 24 फ साल ही में इसको कितने साल पूरे हो गए हैं ध्यार रखना है चार साल पूरे हो गए हैं ये भी पूर सकता है कि 2024 में इसको कितने साल पूरे हो जाएंगे पांच साल इसको पूरे हो जाएंगे दोनों तरीके से आप याद कर सकते हो ड्यार एचो किस सहर में एक MRNA वैक्सीन हब स्थापित करेगा MRNA हब वेक्सीन हब या नी MRNA वेक्सीन जहां पर डवलप की जाएंगी तो इस तरह का हब स्थापित किया जाएगा ध्यार रखना है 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 ध्राबाद में कहां पर है ध्राबाद में चलो मल्यालम में फैसला प्रकासित किया एक हाई कोट ने और छेत्रिय भासा है क्योंकि मल्यालम कहां की केरल की है तो वो केरल जो है मतलब छेत्रिय भाशा में अपना फैसला प्रकासित करने वाला पहला हाई कोट बन गया वो उसका नाम क्या है बच्छो केरल का हाई कोट है ठीक ह हो गया है उत्तर भारत का पहला नियूक्लियर पावर priority ध्यान रखना वे यह कहां पर है हर्याणा में लेकिन इसमें एक क्या है इसमें एक छिपी हुई चीज़ है हर्याना में फ्तेहाबाद जिला है उसमें गौरखपुर गाओं है गौरखपुर गाओं कभी आप से पूछ ले कौन से राज्य के गोरखपुर में उत्तर भारत का सबसे पहला न्यूकलियर पावर प्लांट बनाया जा रहा है तो गोरखपुर तो है लेकिन यह फत्याबाद जिले में हरियाने में है इसको थोड़ा सा ध्यान रखना है आपको इंटरनेशनल किर्केट में सब उनने आज अपना 49th यानि की सचिन की बराबरी कर ली 49th 100 यानि शतक बना दिया है और सचिन के भी 49 ही 100 है वंडे में वंडे में केवल वंडे में अभी बराबरी हुई है ठीक है चलो यह भी आपको याद रखना है अमेरिकी बधिक संपदा अधिकार सुचकांक में भारत या 42 में नंबर पर बिल्कुल तो इंटने जो इंटलेक्ट्वल प्रापर्टी है उसमें पहले नंबर पर कौन है USA है बचो कौन USA चलो किस राज्य है केंद्र शासित प्रदेश ने सर्वसेस्ट साहसिक पर्यतन गंतव्य है यानि एडवेंचर ट्यूरिज्म डेस्टिनेश कहां का बेस्ट है ईडवेंचर टो ने अब invented से तुछ किने एन टैंश आ इंप तो कुछ नहीं है लेकिन में नियंकिन टो रोमांचक तो नियों लेकिन कुछ जगेंआ इसा होताई सर्वर्वेस्ट सहासिक पर्येतन गंतवय का पुरुस्कार उसने जीता था ओलिवुद कृतिक सफ rainbow विझा क्रिठी एससे एक फिल्म है हमारी तो होलिवुद कृतिक्स एससेशन बनी की है Hollywood की उसमें Best International Movie का अवार्ड इस फिल्म ने जीता है इसका नाम है Triple R तो Hollywood Critics Association में Best Movie हमारी कौन सी है Triple R है बच्चो क्या है Triple R पूछ सकता है Triple R के Director कौन है SS Raja Molly है बच्चो कौन है SS Raja जमोली है याद रखना है कौनसी केंदर सरकार ने औरंगाबाद और उस्मानाबाद का नाम बदल के क्या कर दिया बच्चो औरंगाबाद का नाम क्या रहेगा तो यह तो रहेगा चत्रपती संभाजी नगर और बच्चो उस्मानाबाद का नाम है धारा सिव तो औरंगाबाद चत्रपती संभाजी नगर और उस्मानाबाद का है धारा सिव नाम याद रखना है ये दौनों बच्चो छटी बार महिला T20 World Cup जैसे हमने साथवी बार Asia Cup जीता महिलाओं का हमने महिलाओं का जो Asia Cup है वो कौन सी बार जीता था सात्वी बार जीता था हमने Asia Cup जो पुरुसों का है कौन सी बार जीता कौन सा मैन वो हमने सात्वी बार जीता ध्यान रखना है बच्चो ऐसे इन्हों ने छटी बार महिलाओं का T20 World Cup जीता है औस्टेलिया ने इसने औस्टेलिया ने जीता है छटी बार ध्यान रखना है आपको ठीक है विश्यो कैंसर दिवस मनाया जाता है चार फरवरी को इसकी थीम थी Close the Care Gap ये पिछले साल भी थी इस साल भी ये अगले साल भी रहेगी तीन साल की ये ध्यान रखना है तो Close the Care Gap किस भारती है गोल्फ खिलाडी ने केनिया लेडिज ओपन खिताब जीता है तो बच्चों आपको पता है अदिती अशोक कौन है अदिती अशोक हमारी अच्छी बहतरीन गोलफर है और उन्होंने केनिया लेडिज ओपन जीता है क्या केनिया लेडिज ओपन T20 International में 100 विकिट लेने वाली भारत की पहली गैंदबाज महिलाओं की बात कर रहे है वैसे तो T20 International में भारत के कौन है सबसे ज़्यादा विकिट लेने वाले युजवेंदर चहल कौन युजवेंदर चहल ध्यान रखना है तो भारत की पहली गैंदबाज बन गई है T20 International में 100 विकिट लेने वाली उनका नाम है दीपती शर्मा केंद्रिय प्रायोजित वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम मैंने बताया था आपको जो चीन से लगती हुई सीमा है तो चीन बॉर्डर पर जो चीन से लगते हुए बॉर्डर है उनका विकास करने से संबंदित है ये वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम इसके लिए क् 4800 करोड, क्या 4800 करोड आवंटित किये गए हैं, क्या ग्रहे मंतरी अमित शाह ने इसे इसका उदगाटन किया, इसे लॉंच किया बिल्कुल, अमित शाह जो है उन्होंने लॉंच किया था, लंदन के बाद कौन सा सहर, दुनिया में सबसे धीमे ड्राइव करने वाला, यनि ट्रैफिक जादा होगा, तभी तो बच्चो जादा है, तभी तो धीमे ड्राइव होगी, तो सबसे जादा ट्रैफिक तो लंदन में, और दूसरे नंबर पर बैंगलूरू में, कहां, दूसरे नंबर पर बैंगलूरू में, इसे कौन जारी करता है, इसका पूरा नाम होता है tom tom traffic index ठीक है tom tom traffic index में कौन सा सहर पहले नंबर पे है दुनिया में तो वो है लंदन और भारत का बंगलूरू है second number पे कौन test cricket में सबसे ज्यादा छक्के simple सवाल पूछा जाएगा factual सवाल है तो test cricket में सबसे ज्यादा छक्के बेन स्टोक्स के नाम है और overall आपको पता है ना मैंने बताया था अभी कुछ दिन पहले overall छक्के जो दुनिया में किर्केट खेला जाता है इंटरनेशनल उसमें सबसे ज्यादा छक्के आपके रोहित शर्मा के हो गए किसके हो गए रोहित शर्मा के सबसे ज्यादा सिक्सर overall किसी भी फॉर्मिट की बात करें तो वह रोहित शर्मा के हो गए हैं लेकिन बेन स्टोक्स के test cricket में है और इन्होंने जो एक बच्चो न्य जरिये वही भोई भेजेगा जहां पर थोड़ी सी जगे ठीक नहीं है जहां उसको पता है कि यहां पहाड वहाड है आदमी लेट पहुंचेगा ड्रॉन पहले पहुंच जाएगा वही भेजगा ठीक है दिल्ली में तो ड्रॉन की क्या ही जरुत है वहाँ पर तो चली जाती चीजें डॉक्यूमेंटरी आई थे एक इंडिया दा मोधी कुष्चन जिस पर काफी विवाद भी हुआ था इंडिया दा मोधी कुष्चन यह एक डॉक्यूमेंटरी थी यहीं छोटी फिल्में से कह सकते हो और बच्चों के कौन लेकर आया था बिटिस ब्रॉड कास्टिं कॉर्परेशन इसे लेकर आया था कांती वेलगु योजना तेलंगना सरकार की है कहां की है तेलंगना सरकार की है कांती वेलगु और मुफ्त आई चेकप से संबंदित है किस से मुफ्त आई चेकप से संबंदित है अंडमान और निकोबार के जो द्वीप समूह से बोला जा गया है तो 21 हैं बच्चो कितने हैं 21 आइलेंड ऐसे हैं जिनका नाम करण जिने अब परमवीर चक्र विजयताओं के नाम से जाना जाएगा याद रखना है बच्चो 21 आइलेंड हैं कौन डीजी सीए के चीफ बने हैं डीजी सीए हमारे यहां वो संस्था जो नई एरपोर्ट बनाने के लिए अनुमति देती है कोई जहाज भारत में आएगा तो ऊड़ पाएगा नहीं उसके आुमती देती है जो हमारे एर के महानिदेशक बन गए हैं कौन विक्रम देव दत्य बच्छो पहले मैं इसी मंत्राले में था इन्हीं के अंडर मैं काम करता था ध्यान रखना है ठीक है विक्रम देव दत्य साहब जो है इनके साथ एक रूम में भी मीटिंग लिए हुई हमने बिलकुल है इनने उन्हें मीटि शिस्टम जैसे androidic mobile operating system है जैसे apple वालों का iOS है इसी तरह भरोस जो है यह जादा महत्पूर काम IIT मदरास करती है कौन करती है IIT मदरास वच्छो ठीक है चलो global fire power index में भारत की rank है चौ्थी पहले नंबर पे अमेरिका दूसरे पे रूस तीसरे पे चीन अमेरिका रूस चीन अम कौन तो बचो ग्रहे मंत्रालय elder करता है ठीक है अश्का ठाणा है कौन सा अस्का ठाणा उससे पिछले साल सडर्वजार ** जो था यह गंजाम जिले का है यह दनिया का अदेस का बच्व सबसे number लेक थीक है चलो लड़्दाख में किस उद्ध्य से उलपिन नाम की योजना शुरू की गई है तो उलपिन योजना शुरू की गई है जो भूमी के record है जमीन के जो record है उनके digitally करण के लिए अगर उलपिन की आपको full form पता चल जाएगी Unique Land Parcel Identification Number Unique Land Parcel Identification Number तो यह होगी उल्पिन तो उल्पिन कहां की है लद्दा की आपसे ये भी पूछा जाएगा कहां की है लद्दा की है उल्पिन योजना ये भी आपको बच्चो मेरे शेरो पता होना चाहिए ठीक है संस्थागत स्रेणी के तहत सुभास चंदर बोस आपदा प्रबंधन पुरुसकार ये आपदा से लड़ने वाले लोगों को दिया जाता है दो कैटगरी में दिया जाता है एक तो व्यक्तिगत कैटगरी में यानि एक कोई व्यक्ति अगर अपने दम पे लड़े किसी से आपदा से आफस से तो उसे पांच लाख रुपे दिये जाते हैं एक ये संस्थाओं को दिया जाता है तो अगर संस्था कोई लड़ती है उसको 51 लाख रुपे दिये जाते हैं यानि उडिसा इस्टेट बच्चो डिजास्टर मेनेजमेंट अथोरिटी और लुंगलेई फायर स्टेशन है मिजोरम में कहां पर मिजोरम में तो इन दौनों को ही सम्मानित किया गया है यो नेक्स संराइज इंडिया ओपन ध्यान रखना है बच्चो यह उन्होंने ही जीता है यो नेक्स संराइज इंडिया ओपन यह भारत आयूजित करवाता है ठीक है यह सुपर 750 केटगरी में हुआ था मैंने आपको पहले कई बार बताया होगा कि यह टूनामेंट कई कटगरी के होते हैं सुपर 100 मतलब छोटा टूनामेंट है सुपर 150 थोड़ा बढ़ा है नहोंने जीता जो बाद में वर्ल्ड चेंपियन भी बने जो दोनों लोग बाद में वर्ल्ड चेंपियन भी बने हैं बच्चो वर्ल्ड चेंपियन तो एक तो पुरुसों में तो कुनलावुत विटिर्सन कुनलावुत विटिर्सन इनका नाम याद करना ही पड़ेगा क्य लिए यंग हैं दक्षिन कोरिया की कहां की गच्षिन कोरिया की और यह जो भारत का था था! यूण एक सुन्राइज इंडिया उपन इसमें यूइंड़ वाला यहनी की मैंस डिबल्स वाला हमने भी जीता सात्विक साईराज रंकी रड़ी और चिराग शत्ती की जोडी ने कौन से बैडमिंटन खिलाडी ने मलेशिया उपन जीता सूपर 1000 है यानी जो सबसे बड़े टूनामेंट होते हैं उनमें से एक तो महिला वर्का अकाने यामा गुची ने किसने अकाने यामा गुची और विक्टर एक्सलसन ने पुरुस वर्का ये फिलाल के ओलंपिक चेंपियन है और पिछले साल के वर्ल्ड चेंपियन ये कौन है ओलंपिक चेंपियन है यानि जो पिछला ओलंपिक हुआ था उसमें इ 1950 में 25 जनवरी के दिन ही हमारा Election Commission of India जो है उसकी स्थापना हुई थी, उसकी थीम है Nothing Like Voting, I Vote For Sure, रास्टिये मतदाता दिवस्त 2013 की थीम क्या है, Nothing Like Voting, यानि वोट के, वोट जैसा कुछ भी नहीं है मैं जरूर वोट करूँगा, क्योंकि वोट मेरी ताकत है, ये मुझे ताकत देता है कि मैं दुनिया, दुनिया का जो सबसे बड़ा लोगतंतर है, उसमें कौनसी सरकार आईगी, ये मुझे decide करने का क्या देता है, ये मौका देता है, ये ताकत देता है, तो Nothing Like Voting, I Vote For Sure, ये रास्टिये मतदाता दिवस्त की थीम है, बचो याद रखना है, जो 27 से 31 ज बैठक, विदेस मंत्रियों की बैठक जो है, वो हुई थी गोआ में, कहां पर हुई थी, गोआ में, आप देख लो, ये फिल्म वाली हमने फिल्म वाली जगे पर करवाई, चंगाई की जो फिल्म वाली थी, वो हमने फिल्म वाली जगे करवाई, तो फिल्म वाली जगे हमा विदेश में हुई लेकिन जो मेन बैठक होने वाली थी वो नई दिल्ली में वो फिर बाद में वर्चुल हो गई कैसी हो गई वर्चुल इस बार इरान को शामिल किया गया था और अब 9 सदस्य हैं कितने हैं अब 9 सदस्य हैं कौन से मंत्राले ने लाल किले में एक 6 दिवस का भारत पर्व का आयोजन किया तो पहले तो पुछेगा भारत पर्व कहां पर हुआ था नई दिल्ली में हुआ कहां नई दिल्ली में लाल किले में का मतला भी यह नई दिल्ली में हुआ और यह परेटन मंत्राले ने आयोजन कर निधन इनका निधन जो हुआ ध्यान रखना है तो एक तो इन्हें मिला था क्या इन्हें बच्चो कौन सा पुरुसकार मिल चुका था पृत-जर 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 जीतने वाले पहले पृत- पिचानमे साल के उनमे निधन हो गया ये पूछे गानी वैसे पिचानमे वाला कौन-कौन से पुरुसकार मिले हैं तो इसी साल इन्हें पदम विभूशन भी मिला था पहले पदम भूशन भी मिल चुका है पदम शिरी भी मिल चुका है और प्रितजर आर्किटेक्चर 2018 में मिला था पहली बार किसी भारतिये को प्रितजर मिला था ठीक है ग्लोबल स्टैक डवलपर कॉन्फरेंस कहां पर हुई ग्लोबल स्टैक डवलपर कॉन्फरेंस का नई दिल्ली में हुई बिलकुल नई दिल्ली में हुई और स्टैक भारत स्टैक हम किसको बोलते हैं जो हमने conference करवाई और वो conference कौन सी थी global stack developer conference और यह कहाँ पर हुई बचो नई दिल्ली में हुई कहाँ पर नई दिल्ली में भारत का उत्तर भारत का सबसे बड़ा floating solar plant वैसे तो सबसे जदा बड़ा जो floating वाला solar park मान सकते हो से वो कहाँ पर बनाया भारत में वो मध्य प्रदेश में बनाया है लेकिन उत्तर भारत का बनाया है चंडीगड में कहाँ बनाया बचो चंडीगड में बनाया है याद रखना है किस railway station को हाल ही में इंडियन ग्रीन बिल्दिंग कॉंग्रेस ने ग्री green railway station का certificate दिया है green railway station के लिए platinum rating दी जाती है और वो विशाखा पटनम को दिया गया है किसको विशाखा पटनम को कौनसे footballer साओधी क्लब से जुड़े हैं साओधी क्लब से जुड़े थे बच्चो क्रिस्टियान रोनाल्डो कौनसे से अल नासर नाम का क्लब है अल नासर तो हुई थी उसमें कोनेरू हमपी ने क्या जीता था विश्व बिलिज सतरंज चैंपियंशिप हुई उसमें कोनेरू हमपी ने जीता था बच्चो क्या रज्जत पदक क्या जीता था रज्जत पदक और विश्व विश्चिनाथनानंद के बाद पहली पहली ही बच्चों यह दूसरा मतलब विष्चिनाथनानंद के बाद दूसरे ही वो विक्ती हैं जिन्नोंने यह पदक जीता है ठीक है चृलो अगला भारत की पहली अंडर वाटर मैट्रो तो आपको पता है पस्चिम बंगाल में चलेग जो एक नाव पर तीन-चार कोच रखे जाते हैं वहाँ पर चलती नहीं है पानी में चलती थोड़ी है तो वाटर मेट्रो जो है कोची में याद रखना है केंद्र ने किस राज्य में कलासा बंडूरी पर योजना सीधे पूछेगा और आप बताओगे आंसर करना टक ठीक है तो जो यह क्या है कि कलासा बंडूरी एक पानी सिचाई वगरा से संबंदित योजना है जो कई सारे जिले को पीने का पानी भी करना टक मैं भीज़ेगा तेरह जिलों को कितना को तेरह जिलों को बच्चो ठीक है तो कलासा बंडूरी कहां की है यही पूछेगा आपसे करना इससे संबंदित है, इलेक्ट्रोनिक्स और सूचना प्रोध्यकिक मंत्राले जो है, यही संबंदित है, ओनलाइन गेमिंग से, तो पॉलिसी भी कौन लेके आएगा, यही लेके आएगा, सीधी सी बात है, वैश्विक इस्तर पर सबसे बड़ा ओटो बजार बन गया तीसरे न पर भारत, तो दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी आटो मार्केट है भारत, दूसरी सबसे बड़ी अमेरिका, पहली सबसे बड़ी चीन है, याद रखना है बचो, कौनसे भारती पहलवान है, जिनकी 97 जैनती आई, तो गूगल डूडल ने उन्हें सम्मानित किया, गूगल का सर्च बार है, जहां आप कुछ भी सर्च करते हो, जब किसी महान विक्ती के बारे में बताना होता है, तो इसके उपर भी वो कुछ बना देते हैं, उपर, हम उसे देख के कई बार छोड़ देते हैं, अगर हम उस पर क्लिक करेंगे, तो उस आदमी के बारे में सारी जानक किसि को गल्ती से class पसंदारी हो तो like भी अदल एक कुरणा करता नो हो और ऌसी को मेंने रैपिड फायर शुरू किया था पहला rapid fire आ गया है बच्छो लाता तो दो जरूर लेकिन दिन में गले में कुछ दिक्कसी होगी थी आजकल मौसम खराब चल रहा है आपको भी बचाना पड़ेगा खुद को सर्दी हो रही है अब पहनने शुरू कर दो स्वेटर वगयरा परना पेपर से पहले दो दिन भी बिमार होगे ना तो सारा मिट्टी में मिल जाएगा स्वेटर पहनो सुबह शाम को मफलर भी पहनो मैं अभी बाहर गया था घूमने मुझे महसूसी के बाहर पे बहुत ठंड है बाहर अगर जाओ तो कुछ ना कुछ पहन के जाओ ठीक है रेपिट फायर ले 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 ना वो मैं कल फिर दो ले के आऊँगा दिन में कल कोशिश करूँगा दोलाने की ठीक है चलो बच्चा अगला है किस राज्य ने समविधान साक्षरता अभियान प्रारंब किया है तो सम कुद्री मार्ग से पारसल और मेल पहुंचाने के लिए तरंग मेल सेवा शुरू की देखो आपको पता होगा कि गुजरात में कोस्ट है गुजरात में बहुत सारा ठीक है तो कई बार रोड से उतनी चीज़ें नहीं आसानी से जाती जितनी किस्से पानी पानी से चली जात यहीं सबसे डीप अंडर ग्राउंड मेट्रो स्टेशन क्या पूरे में बन रहा है बिलकुल पूरे में बन रहा है बचो 2023 में हमने कौन सा गंतंत्र दिवस मनाया क्या 24 मनाया बिलकुल 24 हमने मनाया बचो ठीक है सेंटर फॉर मेरी टाइम एकनॉमी एन कनेक्टिविटी बनाया गया है कहां पर इसने पूचा है किस केंदर सासित प्रदेश में राज्य में तो हम बताएंगे नई दिल्ली में बचो वैसे तो आप देख लेना जो मेरी टाइम एकनॉमी और कनेक्टिविटी का क्या मतलब इससे पर कई बार ध्यान रखना है कि जरूरी नहीं है व किया कजाकिस्तान में हो रही है वो बिलकुल कजाकिस्तान में हो रही है ध्यान रखना है ceo का शिखर सम्मेलन जो हुआ उसकी द्गineos ता 2023 में किसने की तो भारत ने यहर ने का अध्यक्ष 2023 में कौन था भारत अध्यक्षे जैसे g20 का अध्यक्ष कोन था यह भी भारत अध्यक्षे बच्छों किस में 2023 में याद्र रखना है ठीक है घ्लों अगला कुशन है brand finance है एक इसकी global IT brand list आती है यह यह इनि global IT brand list जो IT companyya है उनमें जो सबसे बहतरीन company है उनकी list आती है तो इसके नुसार कौनसी भारतिय IT company top 3 में आई है top 3 में brand finance जो है एक संस्था मान लो कोई कहीं संस्था होती है कहीं magazine होती है कुछ भी मान सकते हो ठीक है तो brand finance ने global IT brand list जो है वो जारी की इसमें top 3 में दो भारत की company है TCS दूसरे number पर Infosys तीसरे number पर TCS दूसरे number पर Infosys तीसरे पर तो जहान रखना है और पहले number पर है एक Accenture नाम की company है Accenture कैसी company है बच्चो IT company है और यह दुनिया की जब सबसे बहत्रीन company में आई इसका नाम आपको पता होना ही चीए क्या होना चीए पता होना चीए नील मनी फूकन नाम के कवी थे उनका निधन हो गया बच्चो वह असम के थे और उन्हें 56 ग्यान पीठ मिला था उन्हें नील मनी फूकन को है ना फूक मार रहे थे जब फूक मारता है कोई भी आदमी है ना जो भुट्टे है ना उन्हें भूनने के लिए फूक मार रहे थे जब फूक मारता है कोई भी आदमी तो 56 निच का सीना हो जाता है उसका फूल जाता है ना फूक मारों लगाता है उसका दामोदर माउजो को मिला 56 वाइन को दौनों को याद रखना है ठीक है दौनों को रखना है याद है ना चलो बचो भारत ने 2023 के जो गंतंत्र दिवस पर मुख्यती थी के रूप पे बुलाया था किसको अब्दल फतह LCC इनका पूरा नाम है इससे पहले अब्देल और जुड अब्दयल फतह LCC को बुलाया था यह किस देश के किस देश के थे तो यह मिसर के थे उसर के रास्पती हैं किसके है मिसर के राश्पती हैं बच्छों ध्यान रखना है और भारत ने इनवाइटे तो कर दिया जो बिडिन को अगले साल के लिए वो आएंगे या नहीं आएंगे उनकी मर्जी है ठीक है चलो तो गंतंतर दिवस के लिए अब्दिल फते अलसी सी दियार रखना है बचो फिर बाद में पी एम मोधी गए मिस्र तो उन्होंने पी एम मोधी को मिस्र का सर्वोच सम्मान भी द आता है तो इसलिए the order of Nile के नाम से ही वो देते हैं ठीक है order of Nile के नाम से वो देते है एरो इंडिया श्टो दो महतपूर्ण सो होते हैं तो defense expo एक साल तो यह होता है तो 2022 में हुआ था 22 के लास्ट में और यह कहां पे हुआ था बच्छो गांधी नगर में कहां पे गांधी नगर में बच्छो और दूसरा है कौन सा defense expo के लावा एरो इंडिया यह एरफोर्स का होता है यह बंगलूरू में हुआ था बच्छो यह 23 में हुआ है बंगलूरू में तो याद रखना है यह यह दौनों आपको रखने है याद बच्छो आर्डवलू करेंट अफेर्स ट कि भी आपके लिए कुछ क्योंकि मैंने बता है कि मैं साथ दिन की छुटी पर हूँ मेरी कोशिश रहेगी पहली जिस मेरी जिम्मेदारी current affair है तो मैं कोशिश करूंगा पहले current affair में कुछ छुटा तो नहीं है उस हिसाब से देखूंगा तो पूरा ध्यान तो धरी रहेगा पर 5-7-10 जितनी भी हो पाएंगी छोटी छोटी वीडियो GS booster के नाम से मैं आपको normal GS की भी लेकर आऊँगा ठीक है जिसमें हमारे समविधान के article भी प्रमुख है ठीक है वो भी जरूर कराने है तो उसके समविधान संसोधन भी करवाने है ठीक है समविधान संसोधन अनुस सूचियां भी करानी है तो यह सब चीज़ें भी करानी है ध्यान रखना है बचो यह सब लेकर आना है लेकिन उसके लिए आपको यह telegram channel करना पड़ेगा download इसे करना पड़ेगा join अगर आप नहीं करोगे तो आपको notification नहीं मिलेगा क्योंकि उनका कोई fix time नहीं रहेगा कुछ भी करेंगे अभी के लिए इतना ही हन्यवाद